हेलो गाइस आज की डोनली स्किंग वाइटनिंग के उपर होने वाले है तो आप शुरू से लेकर एंटर इस वीडियो को ज़रूर देखे और आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो चैनल सब्सक्राइब कर देना गाइस मैं आज आपको इस वीडियो में बताने व इसलिए में के रिव के आप प्र्रीम को ट्राइब करें एक बार तब है को पता चलेगा कि मज्बिक रिव कैसी है में क्यम की रिजरल कैसे गाइस में बताती हो कि मेंज बग इतने अच्छ जो कि आपकीस पर प्रब्लम रहती है ना जिसी कि हाइपर पिगमेटरेश के दाग मेलाजमा के दाग, डाक्सफोर्ट यह जो आपकी स्क्रीम पर प्रॉब्लम होते है ना वो सब दूर हो जाती है और साथ में आपकी स्क्रीम वाइटनिंग भी होती है इसलिए में केरी हूँ कि आप एक बार इस क्रीम को ट्राइ करें गाइस आपको पता ही होगा कि जिसको जिस पर इस क्रीम को अपलाई करना है और छोड़ देना है और सुबह गुनगोने पाने से दोलेना है अगर आप इस क्रीम को कंटोनी ट्राइ करते हो ना वाइटनिंग के लिए और ऐसे भी रेगुलीरी आप यूच करना चाहते हो इस क्रीम को तो आप यूच कर सकते हो इसका को मजबिन क्रिम को लगा सकते हो उससे आपकी स्किंग गोरी भी हो जाती है और बिना साइड इपेक के और आपकी स्किंग पर कोई साइड इपेक होता नहीं इसलिए में कहे रही हुआ कि आप एक बार इसक्रिम को ट्राइब करें बिना साइड इपेक के फेस गोरा बना देती है इसलिले मैं किया रहे हूं कि आप एक बढर skrim को try करें तब ही आपको पता चलेगा इस इस किरिम को प्राइस की बात करें तो 25 ग्राम का पेक आपको 900 रुप्य में मिल जाएगा थोड़ा costly है लेकिन इसकी results best है । में केरें शाधियु के आप एक बार प्राइश करें तब आपको पता चलेगा गाईस मैं रोक हीट साथ आपको बता रहे हुँ इसलिए में केरीं के आप वे इक बार ट्राइश करें लो फेसके क्रीम के अच्छी stark aray इसलिए मैं आप औ बता रहे हूँ आचिएड़ी बस इत्में